साल 1955 में आई फिल्म श्री 420 उस वक्त की सबसे कामयाब फिल्मों में से एक थी। rajkapoor के निर्देशन में बनी इस फिल्म में rajkapoor ने लीड रोल प्ले किया था और फीमेल लीड रोल में थी एक्ट्रेस nargisdutt. इस फिल्म का गाना रमैया वस्तावैया उस दौर में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहा था। पुराने गाने सुनने वाले की प्लेलिस्ट में ये गाना आज भी अपनी जगह बनाए हुए है, लेकिन तमाम लोगों को आज भी इस गाने में रमैया वस्तावैया का मतलब नहीं मालूम है। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ bollywood से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट शेयर करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखें। वीडियो पसंद आती हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, गाने के मुखड़े में आने वाले इन दो शब्दों का मतलब ज़्यादातर लोगों को वैसे ही नहीं पता है। जैसे हमें तमाम गानों के लिरिक्स तो याद हो जाते हैं, लेकिन उनके अर्थ पता नहीं होते। रमैया वस्तावैया श्री 420 के गाने के मुखड़े में आने वाले दो शब्द, जिनका अर्थ हिंदी पट्टी के दो लोगों को भले ही पता ना हो, लेकिन तेलुगु भाषी लोग इसकी अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। रमैया वस्तावैया असल में एक तेलुगु उद्धरण है, जिसका मतलब है राम तुम कब आओगे। राम प्लस अय्या का इस्तेमाल तेलुगु में पुरुषों के प्रति प्रेम और सम्मान प्रकट करने के लिए किया जाता है, जबकि रमैया वस्तावैया का पूरा अर्थ होता है क्या तुम आओगे। रमैया वस्तावैया, राम तुम कब आओगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक भक्ति काल में ही तेलुगु भाषी द्रविड़ लोग महाराष्ट्र में मौजूद हैं और इस बात की प्रबल भावना है, प्रबल भावना है कि उस प्रभाव में प्रभावित करने के लिए राइटर ने इस गाने में एक उद्धरण का इस्तेमाल किया है। आपको मैं बता दूं कि श्री 420 फिल्म में इस गाने को लता मंगेशकर और मोहम्मद रफ़ी ने गाया था। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।